आज मैं आपके लिए लाई हूँ आलू और ब्रेड से बनने वाली सुपर टेस्टी और सुपर क्रिस्पी रेसिपी, जिसे हम बनाएँगे केवल 10 मिनट में और घर के ही इंग्रेडिएंट से। तो चलिए फटाफट से इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हम लेंगे एक बोल और बोल में डालेंगे दो आलू। जी हाँ, ये बॉइल्ड आलू है तो इसे रफली इस तरीके से हाथों से मसल कर हम डाल देंगे। और अब हम लेंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज, ये मीडियम साइज़ का प्याज है। साथ ही में हम लेंगे वन फोर्थ कप शिमला मिर्च बारीक कटी हुई। वन फोर्थ कप ही लेंगे हम गाजर, जिसे मैंने ग्रेट कर लिया है। आप चाहें तो इसे बारीक कट करके ले सकते हैं। दो हरी मिर्च ली है, इसे भी मैंने बारीक कट कर लिया है। और अब यहाँ पर डालेंगे एक टीस्पून सूखी लाल मिर्च क्रश करके मैंने यहाँ पर डाली है। अब ली है मैंने पाँच ब्रेड स्लाइस। नॉर्मल कोई सी भी ब्रेड आप ले सकते हैं जो भी घर में अवेलेबल हो। और एक बोल में पानी लेंगे, इसे हल्का सा गीला करेंगे और उसके बाद इसे हम इस बोल में डालते जाएँगे। एक्स्ट्रा पानी निचोड़ देंगे और इस बोल में हम डालते जाएँगे इस तरीके से। तो ये देखिए पाँचों ही ब्रेड स्लाइस हमने डाल दी है। और अब डालेंगे इसमें हाफ़ टी स्पून जीरा, हाफ़ टी स्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून चाट मसाला डाल देंगे, हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे, हाफ़ टी स्पून काला नमक डालेंगे और इसके अकॉर्डिंग सादा नमक डाल देंगे, क्योंकि चाट मसाले में भी नमक होता है और काला नमक भी डाला है तो उसके हिसाब से ही डालेंगे। और अब डाल देंगे ढेर सारा हरा धनिया, जो इसके फ्लेवर को और भी इन्हेंस करेगा। और अब हमें सभी चीज़ों को हाथों की सहायता से अच्छे से मिक्स कर लेना है, ताकि सभी चीज़ें अच्छे से आपस में मिक्स हो जाएँ। और अब हम इसमें डालेंगे वन फोर्थ कप चावल का आटा, जो इसे और भी क्रिस्पी का, तो इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और हाथों में लगाएँगे अब थोड़ा सा ऑयल, और ऑयल लगाने के बाद इस मिक्स को अब हम लेंगे और इस तरीके से ओवल शेप देंगे। शेप आप कोई सा भी दे सकते हैं, तो मैंने इस तरीके से ओवल शेप दिया है और बाकी सारे पीसेस भी बनाकर इस तरीके से रेडी कर लिए हैं। और अब गैस पर चढ़ाएँगे कढ़ाई और ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए तब हम पीसेस डाल देंगे। तो एक बार में जितने पीसेस आएँगे उतने हम डालेंगे और फ्राई करेंगे। यहाँ फ्लेम ही रखनी है, पूरी फ्राइंग प्रोसेस जो है वो हाई फ्लेम पर ही होगी जब तक कि इसमें बढ़िया सा गोल्डन ब्राउन कलर नहीं आ जाता है। तो बढ़िया से इसे हम पलट लेंगे और दोनों साइड से गोल्डन कलर आ जाए तब तक फ्राई करेंगे। और यहाँ पर देखिए इसका बढ़िया सा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है, कितने बढ़िया लग रहे हैं, है ना। फ्राई करते करते ही देखिए आपके मुंह में पानी आ जाएगा। तो देखिए ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं और अब हम इन्हें निकालेंगे प्लेट में। तो ये फर्स्ट बैच में जितने भी पीसेस थे वो हमने फ्राई कर लिए हैं, तो इसे अब हम प्लेट में निकाल ले रहे हैं।
और इसके बाद सेकेंड बैच के पीसेस भी हम इसमें डाल देंगे और सेम प्रोसेस से फ्राई करेंगे हाई फ्लेम पर ही। तो देखिए एक पीस मैं आपको पास से दिखा रही हूँ कि इसका टेक्सचर कितना बढ़िया है। आपको देख के ही लग रहा होगा कि ये कितना क्रिस्पी बना है, है ना। तो यहाँ देखिए मैंने सेकंड बैच के पीसेस भी डाल दिए हैं और इन्हें भी अब मैं हाई फ्लेम पर ही फ्राई कर ले रही हूँ। तो ये देखिए इनमें भी बढ़िया कलर आ गया है। तो चलिए फटाफट से प्लेट में सर्व करते हैं। तो ये लीजिए तैयार है हमारे आलू और ब्रेड का बढ़िया सुपर टेस्टी और सुपर क्रिस्पी नाश्ता, वो भी केवल 10 मिनट में, है ना। कितना बढ़िया।